हे गाइस, देखो एक कंपनी है जिसका क्वार्टर रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, जिसके दम पे बाजार खुलते ही स्टॉक्स में 10% तक का अपर सर्किट देखने को मिल गया। लेकिन देखो क्या होता है ना, स्टॉक मार्केट में ज़्यादातर लोग फंस जाते हैं, ज़्यादातर लोग फंस जाते हैं क्योंकि उनको केवल पैसा चाहिए होता, केवल पैसा चाहिए होता है। मतलब वो किसी भी स्टॉक को खरीदते हैं ना, उनका मेन मोटिव क्या होता है, केवल पैसा। मतलब किसी भी स्टॉक को खरीदते हैं तो क्या होता है मेन मोटिव, पैसा। लोग बोलते हैं सर आप बहुत ज़्यादा लेक्चर दे, तो इतना ज़्यादा लेक्चर देने के बाद भी समझ में नहीं आता। अगर दो चार वर्ड में अगर मैं आपको कंसाइज करके बोलूँ तो वो तो ऐसे भी नहीं प्रॉब्लम में आप फंस जाओगे, फिर बोलेंगे सर क्या बोला समझ में नहीं, नहीं आया करके। तो थोड़ा सा मैं एलोबरेट करता हूँ ताकि कुछ लोगों को समझ में आया, और जो लोग ज़्यादा एडवांस है मतलब वो वर्ड्स को पकड़ लेते हैं उनको समझ में आ जाता है, तो बहुत अच्छी चीज़ है, आप समझ जाते हो तो आप स्किप करके वीडियो देख सकते हो या तो फिर आप जल्दी जल्दी भी जा सकते हो। लेकिन जिनको नहीं पता उनके बारे में भी सोचना चाहिए, है कि नहीं है। तो कंपनी का नाम मैं आपको पहले बता देता हूँ क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारे कंपनी के बारे में मैं बताऊँगा क्या करना, होल्ड करना, रखना है करके। तो ABB india, अब आपने देखा होगा कि जब भी क्वार्टर रिजल्ट किसी कंपनी का आता है तो मैं ज़्यादातर, अ, कंपनियों का क्वार्टर रिजल्ट का, अ, ये नहीं करता, रिव्यू नहीं करता या क्वार्टर रिजल्ट के बारे में आपको नहीं बताता, क्योंकि देखो कुछ ही कंपनी है जो आधा, जो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं, और वो भी मैं छोटी कंपनी का रिजल्ट बताता हूँ। बड़ी कंपनी को तो ऑलरेडी मैं आपको बता दूंगा वो बड़ी है तो प्रॉफिट में ही रहेगा, थोड़ा बहुत अप एंड डाउन चलता रहता है, तो फिर क्या फ़ायदा उनके बारे में, सही है। तो जो वो हैं जो आपको बहुत बड़ा रिटर्न दे सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो सुबह सुबह मॉर्निंग मॉर्निंग में मैंने आपको बता दिया कि ABB india का रिजल्ट बहुत ही अच्छा है और ये स्टॉक को हमें गिरते बाजार में भी खरीदना चाहिए करके, ठीक है। सुबह होते ही केवल कुछ ही पलों में ये स्टॉक 10% तक भाग गया। लेकिन अगर आप ये 10% की तेज़ी देख के ये स्टॉक को बाय कर रहे हो तो मैं आपको बोलूँगा कि आप फंस सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल फंस सकते हो। देखो मैं आपको बता दूंगा, अगर स्टॉक मार्केट में कदम कदम पे दलदल है, आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन पैसे कमाने के चक्कर में आप कहीं ना कहीं गलत जगह पैर रख दोगे, जिसके कारण हो सकता है कि आपका 1 लाख का कैपिटल जो है, जो भी आपके पास पैसा, जो भी कैपिटल है, वो धीरे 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 रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो सही जगह पे सही प्राइस पे आप चीज़ों को खरीदो तो ज़्यादा फायदा होगा। ABB india में आपको बता दूं 50,000 करोड़ तक का मार्केट कैप है इस कंपनी का। ये कंपनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट के लिए काम करती है। 373 करोड़ का कम-, अ, कंपनी ने जो है क्वार्टर रिजल्ट में प्रॉफिट दिया है, नेट प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ। और पिछले साल के सेम क्वार्टर में 140 करोड़ के आजू बाजू चल रहा था। और देखो ये नंबर में थोड़े बहुत चेंज हो सकते हैं, समझ रहे हो। और पिछले क्वार्टर में भी कंपनी ने कुछ खास प्रॉफिट नहीं किया था, तो कंपनी ने अभी जो प्रॉफिट किया ना वो रिकॉर्ड हाई प्रॉफिट है। मतलब जब से कंपनी लिस्ट हुई है, जब से, तो भाई अभी ये जो मतलब कंपनी ने रिजल्ट पे, अ, पोस्ट किया है कि मतलब 300 से लेके 400 करोड़ के बीच में, तो ये बहुत हाई है, अब तक का बहुत हाई है, समझ रहे हो। और 47,000 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। मैं लमसम आपको बता रहा हूँ, कंपनी आपको डिविडेंड भी देती है और ये बाहर की कंपनी है, बाहर की कंपनी है, इंडिया की कंपनी नहीं। और इसके 2-3 और ग्रुप है, जो और भी ग्रुप हैं, एक का नाम है हिताची एनर्जी और दूसरा का नाम कुछ और है, तो ये 2-3 कंपनी है।
लंबे समय की बात करते हैं तो लंबे समय में आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न देते हुए दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। अब मैं क्यों बोला आपको फंस सकते हो, 47,000 करोड़ का Market कैप है। अगर ये स्टॉक भागा, अगर ये स्टॉक भागा तो मैं आपको बता दूं कि मतलब 40% 50% के आजू बाजू रहेगा, 40-50%। अब लोग क्या करेंगे कि भाई ये स्टॉक जैसे जैसे भागेगा वैसे वैसे खरीदेंगे। अब बीच में आप देख रहे हो कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन है, देख लो कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन है। यहाँ पर भी अगर आप देखो ध्यान से कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन है। अगर ऐसे नहीं पता चल रहा तो मैं आपको परसेंटेज में बता दूँ कभी-कभी, तो ये देख लो 25%, 24% यहाँ पर आपको दिखा दूँ तो ये भी देख लो यहाँ पर भी, और नीचे तो और ऊपर होगा यहाँ पर, यहाँ पर भी देखोगे तो 15-20% तक का नुकसान है कि नहीं, देख सकते हो। तो हर जगह यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा 20% का नुकसान आपको देखने को मिल जाएगा। अगर देख, देख सकते हो 28% का नुकसान। तो ये जो पूरा फ्लक्चुएशन को पहले आप नोटिस कर लो। कंपनी अच्छी है और हर बार रिजल्ट अच्छा पेश करती है, लेकिन अगर स्टॉक भाग रहा है और अपने टॉप में खरीद लिया तो आप फंस जाओगे, यही प्रॉब्लम होता है। और बहुत सारे ऐसे नाजुक लोग होते हैं जिनको मान लेते हैं कि 10% का या 20% का भी नुकसान होता है तो वो डर जाता है कि सर इतना, अ, 20% नुकसान हो गया, ये स्टॉक फालतू खरीद लिया ऐसे वैसे। तो मैं आपको बोलूँगा स्टॉक Market में इतना तो चलता है, 20, 30, 40% तक का नुकसान, 40-50% का नुकसान नॉर्मल होता है, इतना फ्लक्चुएट कर जाता है बाजार। तो इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप ये कंपनी को खरीद रहे हो और आप सोच रहे हो कि भाई बहुत बड़ा प्रॉफिट देगा, तो मैं आपको बता दूँ 40% से लेकर 50% के बाजू में ही रहेगा। तो अगर ये 50% का स्टॉक रिटर्न देने वाला है तो हमें खरीदना कब है? देखो यही लॉजिक होता है, मैं आपको समझाता हूँ। देखो यहाँ होता है 10%, ये 20 हो गया, ये 30 हो गया, ये 40 हो गया, ये 50 हो गया। अब ये हम एक ग्राफ बना देते हैं। देखो लिखा जो गया वो बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन फिर भी आप समझ सकते हो यहाँ पर ये 50% का हो गया, तो 10% तो स्टॉक आज भाग चुका है, बिल्कुल भाग चुका है। और भाई हो सकता है अगर बहुत सारे लोग यहाँ पर भी खरीदेंगे, एक दो दिन भागने के बाद तो लोग 40% पे खरीदेंगे। अब यहाँ इसके बीच में कितना, कितना रिटर्न बचा भाई, हो सकता है दस परसेंट, दस पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट और स्टॉक भागेगा, नहीं तो फिर गिरेगा, तो ये लोग तो फंसेंगे कि नहीं फंसेंगे। लेकिन फायदे में कौन रहेंगे, जितने लोगों ने नीचे खरीद रखा, जितने लोगों ने इस ग्राफ में अगर आप देखोगे तो यहाँ यहाँ जो लोग खरीद रखे हैं वो सेफ रहेंगे, लेकिन जितने लोग और हाई पे खरीदेंगे उनको नुकसान हो जाएगा। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जब एक बाइक है उसमें अगर छः लोग बैठ सकते हैं तो हमें जाना चाहिए चार ही लोगों को, ज़्यादा कंफर्टेबल और सेफ रहेगा। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, है कि नहीं है? कभी-कभी देखो अब रोड में जाते हो, देखो मैं आपको बता दूं इंडियन बाइक पे लोग पाँच पाँच क्या छः छः क्या सात सात लोग बैठ जाते हैं, है कि नहीं, इंडिया में जब लोग बाइक चलाते हैं तो। लेकिन ट्रैफिक पुलिस के हिसाब से दो ही बैठ के जाना है। यही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ, यही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ कि ये होती है सेफ्टी। और स्टॉक Market में लोग सेफ्टी लेते नहीं हैं और वो खरीदते जाते खरीदते जाते हैं, और फिर जब उनको पता चलता है कि भाई ये तो ज़्यादा वेट हो गया, ओवरलोड हो गया, तो स्टॉक Market गिरना स्टार्ट हो जाता है, तो इनको पता ही नहीं चलता कि क्या हो रहा है करके। मैंने कोशिश की बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल देके आपको समझाने के लिए, क्योंकि मैंने जितने भी बुक पढ़े हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल ही दिया गया है। जितने भी मतलब मैंने बुक देखे हैं, पढ़े हैं, उसमें ज़्यादा ज़्यादा एग्जाम्पल ही दिया गया है बड़े-बड़े लोगों की तरफ से, क्योंकि एग्जाम्पल देने से लोग ज़्यादातर समझते हैं और उनका जो ज़्यादा डाउट होता है वो क्लियर होता है, समझ रहे हो। और कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो आपको कुछ सिंपल वर्ड में बोला जाता है तो उसको लोग चाहते हैं कि भाई खुल के बोलो ताकि मुझे समझ में आए, तो इस वजह से मैं बोलता हूँ अगर आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा बोर लगता है तो आप वीडियो को स्किप भी कर सकते हो, सही है। तो ये स्टॉक तो हो गया, अब दूसरा देख लेते हैं।
Deepak nitrate का रिजल्ट आया तो कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इंप्रूवमेंट किया, लेकिन कंपनी का मार्जिन गिर चुका है। अब कंपनी का मार्जिन ही गिर जाता है तो प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि मार्जिन इंक्रीज होना चाहिए तभी तो प्रॉफिट और ज़्यादा होगा ना। तो भाई इस हिसाब से Deepak nitrate गिर गया, वो भी पाँच परसेंट से ज़्यादा। मैं आपको बोलूँगा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। Deepak nitrate आधा तो रिकवरी हो चुका था, थोड़ा थोड़ा और बचा था, ये थ्री थ्री हंड्रेड तक चला गया था, टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक, और स्टॉक गया था थ्री थाउजेंड तक, तो केवल सेवन हंड्रेड का डिफरेंस था, वो भी कवर कर देता आने वाले दिनों में। उसके साथ साथ एंजल वन की बात कर लेते हो तो एंजल वन भी आज के रेट में गिरा। देखो मैं आपको बोलूँगा टेंशन ना लीजिए, इसको भी होल्ड कीजिए, सही है, बहुत अच्छी कंपनी, आज नहीं तो कल जब भागना शुरू करेगा तो फिर रुकेगा ही नहीं। कंपनी का रिजल्ट भी बहुत बहुत ही अच्छा था। साथ में अगर हम बात करते हैं नेस्ले जैसे स्टॉक आज के डेट में गिर चुके हैं, हालांकि बाजार धीरे धीरे गिरते गिरते पॉजिटिव में था लेकिन फिर भी गिरा। IndiaMART देखो पहले से गिरा हुआ है और आज के डेट में बाजार ने और इसको ज़्यादा कमज़ोर कर दिया। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कुछ ऐसे भी स्टॉक होते हैं जो सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट गिर जाते हैं, लेकिन इसके बाद जब भागना स्टार्ट करते हैं तो 500, 600, 800, 1000 परसेंट तक का रिटर्न निकाल के देते हैं। अगर मैंने पिछला वीडियो बनाया आप जाके देख सकते हो एग्जाम्पल के साथ, और रियल मतलब करके भी दिखाया हूँ, केवल बोल ही नहीं रहा हूँ मैं आपको, दिखाया भी हूँ। तो इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि देखो जितने लोगों ने भी ये अच्छे अच्छे वाले स्टॉक हैं तो खरीद रखें, अगर आपने थोड़े बहुत हाई पे भी, तो आपको टेंशन होने वाली कोई बात नहीं है। अल्ट्राटेक जैसे सीमेंट वाले स्टॉक है, ये सभी अच्छे हैं, तो आपको थोड़ा बस पेशेंस ही रखना पड़ेगा। बिल्कुल। और भी स्टॉक आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर एक स्टॉक है के पी आर माइल, इसको आप किसी भी प्राइस पे कभी भी किसी भी समय आप इसको खरीद सकते हो। ये एक बेहतरीन अच्छा सेफ स्टॉक है और मैंने आपको सेफ्टी के बारे में इस वीडियो में बताया, बस उसी सारी चीज़ों को फोकस करना है आपको। और कल के डेट में अडानी ग्रीन में काफ़ी अच्छा गिरावट था, आज के रेट में तेज़ी है। मैं आपको बोलूँगा देखो ये सारे स्टॉक्स हाई पे हैं, अभी खरीदने से कोई फ़ायदा नहीं, ये केवल fluctuate up and down up and down up and down करते करते चलेंगे, कभी कभी अप कभी डाउन कभी अप कभी डाउन रहेंगे। तो ये सारे स्टॉक से आपको दूर रहना है। अडानी का पावर हो या अडानी का गैस हो या अडानी का ग्रीन हो, ये सारे स्टॉक थोड़े बहुत ओवर वैल्यूड के टाइप में। हाँ मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको बेच देना, हाँ जितने लोग हाई में खरीदे उनके लिए रिस्क है, जितने लोग लो में खरीदे उनके लिए रिस्क नहीं है, क्योंकि भाई ये सारे स्टॉक लंबे समय में प्रॉफिट ही देंगे। लेकिन अगर आपने हाई पर खरीद रखा है, कल ही के डेट में छः परसेंट सात परसेंट या दस परसेंट तक का नुकसान हो गया तो क्या करोगे, है कि नहीं है, नुकसान हो जाएगा ना। तो इस वजह से मैं आपको बोलता हूँ कि क्यों ना दस परसेंट नीचे खरीद लें। इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि Adani green power gas transmission ये सारे स्टॉक्स में अगर आप खरीद रहे हो तो कम से कम मैं आपको बोल दूं कि आपको कसम खाना पड़ेगा कि साल दो साल तो रुकना ही पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कि ये सारे स्टॉक्स आपको छः महीने या साल भर तक कुछ नौ, अच्छा प्रॉफिट ना दें, नॉर्मल ही रहें या तो फिर कंसोलिडेट करेंगे, तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा यहाँ पर। उसके साथ JTL infra मैं आपको बोलूँगा, देखो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ये बिल्कुल नई कंपनी है और अपने प्राइस के आजू बाजू ही फ्लक्चुएट कर रही है, तो इससे ज़्यादा नीचे गिरने वाली है नहीं है कंपनी। गिरना रहता तो कितने कितने बड़े बड़े गिरावट हो चुके हैं, लेकिन ये स्टॉक्स में कुछ खास गिरावट हुआ नहीं है। तो इसको तो ये तो भागेगा ही, आज नहीं तो कल भागेगा ही, बस आपको थोड़ा रखना है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं। और देखिए थोड़ा पेशेंस रखिए, क्योंकि भाई बाजार अभी थोड़ा ज़्यादा वॉलेटाइल है, कभी आप कभी डाउन देखने को मिलेगा। और एफडी में आपको पाँच परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता है एक साल में, तो वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो बाज़ार में भी आप साल, दो साल या तीन साल, पाँच साल का टाइम दोगे तो एफडी से आपको पाँच दस गुना ज़्यादा ही रिटर्न निकाल के देगा। लेकिन पता नहीं कुछ लोग वहाँ पेशेंस रख लेते हैं बैंक में, यहाँ नहीं रख पाते हैं। जिस बैंक पे आपको भरोसा है उसी बैंक में आप पैसा लगा दो फिर, है कि नहीं। देखो मैं आपको लोगों को कुछ ना क्रिएटिविटी सोचना पड़ेगा, कुछ हटके करना पड़ेगा, नहीं तो फिर महंगाई के नीचे दबके रहना पड़ेगा। अब मर्जी आपकी है, कुछ तो करना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा। लेकिन हाँ, सेफ, सेफ रिस्क लीजिएगा, जो सिक्योर नहीं है उसको मत लीजिएगा।